सुप्रभात बच्चों, ये खान पान में बदलती तस्वीर के प्रश्न उत्तर हैं, आप इनको अपनी कॉपी में करें। प्रश्न नंबर एक है खान पान की मिश्रित संस्कृति से लेखक का क्या मतलब है? अपने घर के उदाहरण देकर इसकी व्याख्या करें। उत्तर, पिछले दस पंद्रह वर्षों में लोगों के खान पान में भारी बदलाव आया है। अब लोग स्थानीय व्यंजन के अलावा दूसरे प्रांतों और दूसरे देशों के व्यंजन भी नियमित रूप से खाने लगे हैं। आज की गृहिणियों को कई प्रकार के व्यंजन बनाने में दक्षता प्राप्त है। आज हर उम्र के लोग अन्य प्रांतों और अन्य देशों के भोजन को पसंद करते हैं। जैसे मेरे घर में आमतौर पर रोटी, चावल, दाल और सब्ज़ी बनती है। इसके अलावा महीने में दो चार दिन इडली, डोसा, ढोकला आदि भी बनते हैं। नूडल्स और पास्ता भी घर में नियमित रूप से बनते हैं। कभी कभी बाज़ार से बर्गर और पिज़्ज़ा मंगवा कर भी खाए जाते हैं। प्रश्न नंबर दो है खान पान में बदलाव के कौन से फ़ायदे हैं? फिर लेखक इस बदलाव को लेकर चिंतित क्यों है? उत्तर खान पान में बदलाव के कई फ़ायदे हैं। खान पान में बदलाव से न केवल हमारे भोजन में विविधता आती है, बल्कि हम अन्य प्रदेशों और अन्य देशों की संस्कृति के बारे में जानने का अवसर भी पाते हैं। कई फास्ट फ़ूड के प्रचलन से आज गृहिणियों, खासकर से कामकाजी महिलाओं के समय की बचत होती है, लेकिन कई फास्ट फ़ूड सेहत के लिए हानिकारक साबित होते हैं। अति लघु उत्तरीय प्रश्न। प्रश्न नंबर एक है, दक्षिण भारत का मुख्य व्यंजन क्या था? उत्तर, इडली, डोसा, वड़ा, सांभर, रसम इत्यादि व्यंजन दक्षिण भारत के प्रमुख व्यंजन हैं। प्रश्न नंबर दो, एक गुजराती व्यंजन का नाम बताइए जिसका ज़िक्र लेखक ने पाठ में किया है। उत्तर, ढोकला गाठिया एक गुजराती व्यंजन है जिसका ज़िक्र लेखक ने पाठ में किया है। प्रश्न नंबर तीन खान पान की संस्कृति में पिछले कितने वर्षों से बदलाव आने शुरू हुए हैं? उत्तर, पिछले दस पंद्रह वर्षों में हमारी खान पान की संस्कृति में बहुत बदलाव आया है। प्रश्न नंबर चार, अंग्रेज़ी राज में साहबी ठिकानों पर कौन सा व्यंजन प्रचलन में था?
उत्तर, अंग्रेज़ी राज में ब्रेड सेक कर खाने का रिवाज बहुत प्रचलन में था। प्रश्न नंबर पाँच, बम्बई और दिल्ली के पुराने और मुख्य व्यंजनों का नाम बताइए। उत्तर, बम्बई और दिल्ली के मुख्य व्यंजन क्रमशः पाव भाजी और छोला कुलचा है। लघु उत्तरीय प्रश्न प्रश्न नंबर एक है इसमें, दोपहर के टिफ़िन विभिन्न प्रदेशों को कैसे जोड़ देता है? उत्तर, मध्यम वर्गीय स्कूलों में दोपहर के समय लंच के दौरान विभिन्न राज्यों से आए बच्चे जब अपने अपने घर से लाए टिफ़िन एक दूसरे के साथ खोलते हैं तो कई राज्यों के व्यंजनों की खुशबू आपस में मिलकर मिश्रित रूप से सभी राज्यों को जोड़ देता है। प्रश्न नंबर दो है, एथनिक से आप क्या समझते हैं? उत्तर, पुराने समय में बनते आ रहे स्थानीय व्यंजनों को ही अब आधुनिक पाँच सितारा होटलों में एथनिक के नाम से जाना जाने लगा है। प्रश्न नंबर तीन है, बंगाली मिठाइयाँ, मिठाइयों के बारे में बताइए। उत्तर, बंगाली मिठाइयाँ रसभरी मीठी मिठाइयाँ हुआ करती हैं, जिनका प्रचलन अब सिर्फ़ बंगाल में ही नहीं, अपितु बंगाल से निकलकर पूरे भारत में हो गया है। प्रश्न नंबर चार, भागम भाग की स्थिति से क्या चीज़ें स्वाभाविक लगने लगी हैं? उत्तर, शहर में तेज़ दौड़ती भागती ज़िंदगी, जहाँ समय का अभाव है, वहाँ जल्दी और तुरंत तैयार हो जाने वाले व्यंजनों का प्रचलन होना स्वाभाविक लगता है। प्रश्न नंबर पाँच, उत्तर भारत में खान पान में उपयोग किए जाने वाले व्यंजनों के बारे में बताइए। उत्तर उत्तर भारत के लोग खान पान में मुख्यतः रोटी, दाल, साग पसंद किया करते थे। यहाँ के ढाबे का प्रचलन अब पूरे भारत में फैल गया है।